बिहार में अब बिजली की परेशानी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। नए साल में बिजली कंपनी ने बिजली की किल्लत खत्म करने के लिए बिजली ट्रांसमिशन व्यवस्था को मजबूत किया है। अब पूरे बिहार के किसी भी जिले में लोगों को बिजली की किल्लत की परेशानी नहीं होगी। बिजली को लेकर नई योजना के मुताबिक 2023 से 24 में बिहार में बिजली की डिमांड बढ़ती जा रही है और ऐसा संभावना लगाया जा रहा है कि डिमांड लगभग पचहत्तर सौ इक्कीस मेगावाट तक की होगी। इसी को मद्देनजर रखते हुए बिजली कंपनी बिहार में बिजली के बढ़ते डिमांड को पूरा करने के लिए ट्रांसमिशन नेटवर्क तैयार कर रही है, जिसके बाद बिहार के हर जिले के लोगों को बिजली की किल्लत की परेशानी खत्म हो जाएगी और इसके लिए बिजली कंपनी तेरह हज़ार पाँच सौ चालीस मेगावाट क्षमता से काफ़ी ज़्यादा का ट्रांसमिशन लगाने जा रही है, जिससे बिहार के किसी भी गांव में लो वोल्टेज या फिर फॉल्ट की समस्या दूर हो जाएगी और अब एक दिन में 20 से 22 घंटे बिजली रहेगी। बिजली कंपनी की तरफ से इसको लेकर पूरी व्यवस्था कर दी गई है। इस वीडियो में हम सब कुछ आपको विस्तार से बताएंगे कि बिजली की बढ़ती डिमांड को देखकर बिजली कंपनी जिस ट्रांसमिशन की व्यवस्था कर रही है, क्या उसके लिए लोगों को बिजली बिल ज़्यादा देना पड़ेगा, सब कुछ आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी कैमरा पर्सन विशाल के साथ और आप देख रहे हैं Janta Junction. बिहार में बिजली की परेशानी को देखते हुए बिजली कंपनी हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लगाने जा रही है, जिसके बाद लोगों को परेशानी से राहत मिलेगा। इस साल यानी कि 2023-24 में बिजली की डिमांड सबसे ज़्यादा रहने वाली है और ये संभावना लगाया गया है कि इस साल बिजली की पीक डिमांड पचहत्तर सौ इक्कीस मेगावाट तक की होगी और इसके लिए बिजली कंपनी ने तेरह हज़ार पाँच सौ चालीस मेगावाट से भी ज़्यादा कैपेसिटी का ट्रांसमिशन नेटवर्क लगा रही है और इसके लिए बिजली कंपनी की तरफ से सोलह सौ इक्यानवे करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। जानकारी के मुताबिक काम की शुरुआत भी हो चुकी है। इसके लिए पश्चिम चंपारण, भागलपुर, गया, औरंगाबाद, बक्सर के साथ साथ पटना में भी ट्रांसमिशन नेटवर्क का काम शुरू कर दिया गया है और जल्द ही सभी कामों को खत्म करके बिहार के लोगों की बिजली की किल्लत को खत्म कर दिया जाएगा। इन सभी कामों के साथ साथ पश्चिम चंपारण के बगहा में, भागलपुर के बरारी में, फिर गया और औरंगाबाद में भी 132 केवी क्षमता की पाँच ग्रिड को बनाया जाएगा, जिसमें 50 एमवीए की कैपेसिटी के दो दो ट्रांसफार्मर लगाए जाएंगे, जिसके लिए कंपनी की तरफ से सात सौ तीन दशमलव एक छः करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इन तमाम कामों के अलावा बक्सर थर्मल पावर प्लांट से बिजली की निकासी के लिए 817 करोड़ रुपए खर्च करने हैं और इस पैसे से 400 केवी और 220 केवी के ट्रांसमिशन लाइन का निर्माण करवाया जाएगा। कुल मिलाकर बात यही है कि अब बिहार के लोगों को बिजली की कमी का सामना नहीं करना पड़ेगा और इसके साथ साथ बिहार की आबादी भी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, जिस वजह से लोगों को बिजली की ज़रूरत काफ़ी ज़्यादा रहती है। लेकिन मौजूदा समय में बिजली कंपनी लोगों की ज़रूरत के हिसाब से बिजली की आपूर्ति नहीं कर पा रही है। इस वजह से डिमांड को देखते हुए बिजली की आपूर्ति पूरी करने के लिए बिजली कंपनी भारी बजट के साथ ट्रांसमिशन लगवा रही है, जिसके बाद लोगों की सारी परेशानी खत्म हो जाएगी। राजधानी पटना में भी बिजली को लेकर व्यवस्था किया जा रहा है, जहां पर मीठापुर के कृषि अनुसंधान में एक सौ सत्तर दशमलव नौ चार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे और वहां पर एक सौ बत्तीस के वी जी I S grid बनवाया जाएगा। इन सभी कामों के बारे में जब बिजली कंपनी के अधिकारियों से बातचीत की गई तो उन्होंने बताया कि कंपनी की तरफ से ये सारा काम आने वाले भविष्य की संभावनाओं को देखते हुए किया जा रहा है। जिस तरीके से विकास हो रहा है उसी हिसाब से ये प्रोजेक्ट आने वाले भविष्य के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। इसके साथ साथ जितने भी पुरानी ट्रांसमिशन लाइन है उसमें भी रिपेयरिंग का काम किया जा रहा है। हालांकि इन सब में एक परेशानी फिर भी उपभोक्ताओं को सताएगी कि अब बिजली कंपनी बिजली के दाम में बढ़ोतरी करने वाली है, यानी कि बिजली कंपनी उपभोक्ताओं की डिमांड को तो पूरा करेगी ही, लेकिन इसके साथ साथ बिजली की कीमत में भी बढ़ोतरी कर रही है। हालांकि इसके लिए अभी तक कोई भी ठोस जानकारी नहीं मिली है, लेकिन बिजली कंपनी ने बिजली विभाग को लिखित आवेदन जमा किया है, जहां पर कंपनी की तरफ से बिजली विभाग को ये प्रस्ताव दिया गया है कि वो बिजली की कीमत को बढ़ाना चाहती है, जिसके लिए उपभोक्ताओं के साथ भी विचार विमर्श किया जाएगा और इसके बाद ही उपभोक्ताओं की तरफ से आए सुझाव के आधार पर बिजली कंपनी बिजली के दाम में बढ़ोतरी करेगी। इसके लिए जनवरी महीने से ही कैंप की शुरुआत कर दी जाएगी और वो कैंप हर जिले में लगाया जाएगा, जिसके बाद हर जिले के उपभोक्ताओं से इस बारे में बातचीत करके कंपनी बिजली बिल में बढ़ोतरी करेगी। बाकी बिजली कंपनी डिमांड को पूरा तो करेगी ही, इसके साथ साथ बिजली की कीमत भी बढ़ाने जा रही है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए Janta Junction देखते रहिए। धन्यवाद।